Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूं RT Teleprime के इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे कि Teleprime में Daybook में Configuration और अन्य Options का उपयोग कैसे करते हैं Daybook के इससे पहली वाली वीडियो में हमने आपको Daybook का दिन प्रते दिन होने वाला उपयोग बताया था और Configuration की सामान्य जानकारी दे थी इस वीडियो में हम Daybook में Configuration के बारे में और साथ ही अन्य Options के बारे में बताएंगे इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए ज़रूरी है कि आप इसके पहले वाली वीडियो ज़रूर देखें अब यह हम Gateway आफ टाली पर है डे बुक के लिए के प्रेस करें देखें यहां कोछ वाउचर्स दिखाई दे रहे हैं हम शुरू से लेकर आखिरी transactions तक के वाउचर्स देखना चाहते हैं तो उसके लिए alter और F2 की को प्रेस करेंगे अब यहां पर from में space bar प्रेस करके एंटर प्रेस करें इसी तरह 2 में भी space bar प्रेस करके एंटर प्रेस करें देखिए यहां सभी vouchers तारीख के क्रम में दिखाई दे रहे हैं आएए अब configuration में कुछ changes करके देखते हैं और उसके लिए F12 की press कर रहे हैं यहां configuration में हम show narrations को no ही रहने दे रहे हैं और enter press करते हुए आगे बढ़ते हैं और sorting method पर आकर हम इसे default से बदल कर amount increasing से लेक्ट कर रहे हैं आप इन सब options में से अपनी जरुरत के हिसाब से जो चाहे सेलेक्ट कर सकते हैं देखिए डे book की पिछली वीडियो में narration दिखाई पड़ रही थी जो की यहां नहीं दिखाई पड़ रही है क्योंकि हमने configuration में show narration को नो ही रहने दिया था साथ ही पहले जो vouchers हम date wise देख रहे थे उनका क्रम बदल कर amount के बढ़ते हुए क्रम में आ गया है सबसे कम राशी का voucher सबसे उपर आ रहा है और नीचे की और क्रम शह राशी बढ़ती जा रही है आगे के option समझने के लिए हम F12 की प्रेस करके वापस configuration में कुछ changes कर लेते हैं अब कंट्रोल और A की से इसे accept कर लेते हैं ओपन हुई daybook में यदि आप किसी एक ही टाइक के vouchers देखना चाहते हैं तो F4 की प्रेस करें अब जिस type के voucher देखना चाहते हैं वो select करें हम receipt select कर रहे हैं देखे हमने जो period select किया हुआ है उस period के सभी receipt vouchers यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं साथ ही नीचे की और उनका total भी दिखाई पड़ रहा है अब यदि आप फिर से सभी vouchers एक साथ देखना चाहते हैं तो F4 प्रेस करके all items select करें और यदि कोई दूसरी type का voucher देखना चाहते हैं तो उस voucher को select करें हम cells select कर रहे हैं देखे हमने जो period select किया हुआ है उस period के सभी cells vouchers यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं साथ ही नीचे की और उनका total भी दिखाई पड़ रहा है यहाँ आप right side button बार में एक नया option show profit देख रहे हैं हम इसकी shortcut की F7 प्रेस कर रहे हैं ऐसा करते ही यहाँ हमने जो items बेचे हैं उनकी transaction value, gross revenue और cost दिखाई पड़ रही है साथ ही उन items को बेचने से कितना gross profit हुआ है और उनका क्या प्रतिशत है यह भी लिखा दिखाई पड़ रहा है हम वापस F7 की प्रेस करके पुरानी सिती में आ गए हैं चुकि यहाँ हमने cells voucher select किया हुआ है हम चाहें तो यहीं से cells register भी देख सकते हैं उसके लिए F8 की प्रेस करें column नार register alteration window आ रही है इसमें से आप जो भी option yes या no करना चाहें कर सकते हैं हम इन सभी को yes कर रहे है और इस window को accept कर रहे हैं देखे हमने जो period select किया हुआ है उसका cells register आ गया है जिसमें cells का पूरा विवरण है हम cells register और इसकी उपयोगिता के बारे में आगे आपको detail में बताएंगे यदि आपको ध्यान हो तो जब हम gateway of tally पर थे तो वहां हमने दो companies open की हुई थी जिन में से एक पर हम काम कर रहे थे अब यदि हम जिस भी report पर हैं और वही report दूसरी company की भी देखना चाहते हैं तो उसके लिए F3 की press करेंगे और दूसरी company का नाम select करेंगे देखेंगे दूसरी company की report आ रही है हम F3 की press करके वापस पहले वाली company select कर लेते हैं आईए अब इस report को extract करके देखते हैं उसके लिए control के साथ H की press करें अब यहां से extract को select करें ऐसा करते ही sales vouchers में जो भी ledgers उपयोग हुए हैं उनके group के नाम के साथ उनके नाम और उनके आगे उनके debit और credit amount लिखे हुए हैं हम sundry raters में से एक customer पर जाकर enter press कर रहे हैं ऐसा करते ही उसके सभी bills की detail आ गई है हम एक बार escape की press कर रहे हैं अब यहां वापस control के साथ H की press कर रहे हैं देखिए inventory wise extract selected है हम enter press कर रहे हैं ऐसा करते ही हमें इन sales transactions में जो stock items उपयोग हुए हैं उनके group के नाम के साथ उनके नाम और उनकी details दिखाई पड़ रही हैं इस report को भी हम आगे समझेंगे यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि अभी हमने बहुत कम transactions किये हुए हैं जब हमारे पास बहुत से transactions होते हैं तब daybook में अलग-अलग configuration करके हम अलग-अलग उदेश के लिए अलग-अलग प्रकार से बहुत ही कम समय में इन्हें देख और समझ सकते हैं हम Ctrl और H की प्रेस करेंगे अब यहां से vouchers select करके enter प्रेस कर रहे हैं देखे हम पहले वाली स्थिती में आ गए हैं आए अब exception reports को भी देख लेते हैं उसके लिए Ctrl और J की प्रेस करें अब यहां पर show more पर जाकर enter प्रेस करें और show inactive पर जाकर enter प्रेस करें देखें यहां से भी आप कई तरह की reports देख सकते हैं इनके बारे में आप आगे काम करते हुए सिखेंगे यहां हमारा इन्हें बताने का उद्देश यह है कि आपको पता रहे कि आप Daybook में रहते हुए इस तरह की reports भी देख सकते हैं इस वीडियो में हमने Daybook में configuration के साथ उपयोग होने वाले options के बारे में बताया इसके अगले पार्ट में आप जानेंगे कि day book में रहते हुए transactions से संबंधित क्या काम किये जा सकते हैं